हाँ जी बच्चो तो अब हमारा रिविजनरी वीडियो है यह हमारी कौन से रेशो पर एक्टिविटी रेशो है बच्चो एक्टिविटी रेशो हमारे एक्टिविटी रेशो का हम पर्फोर्मेंस रेशो के नाम से भी जानते हैं सरी एक्टिविटी रेशो में एक्टिविट capital turnover ratio mainly 4 है बट data turnover ratio से connected यह correlated एक ratio मिलेगा जिसको हम बोलेंगे average collection period और trade payable turnover ratio से related कौन सा ratio मिलेगा average payment पहले दो वीडियोज में मैंने short term solvency एक वीडियो में करा है short term solvency log term solvency दूसरी वीडियो में मैंने profitability करा है 20-20 minute की वीडियो है उसको अच्छे से आप सभी बच्चे देख लेना ठीक है बच्चो और question सभी बच्चे try करते हैं चलो sir ITR ratio क्या होता है what is inventory अपनी average inventories को किस में convert किया है how frequently अच्छे से थारी का बताओ opening stock बोलो मेरे साथ साथ 10 बार opening stock plus net purchase plus direct expense minus क्या मैं कि आपके पास हैं कोश्चन करना स्टार्ट कर तो कोश्चन मैट कोगे पीछे बढ़ जाओ यह कोश्चन बताओ यह कोश्चन बताओ फिर आपका सही हो जाए कोश्चन पेपर में और नया वाला तरीका 12 वाला बच्चो बताओ C प्लस P प्लस C प्लस 9 समझ में आया बलो हाय ना इस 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 दवे ओफ क्यालकुलेटिंग C ओ जी अस सर कौन सा लगेगा यार यह तो मुझे नहीं पता इट डिपेंड्स ओन सिच्वेशन इन्फॉमेशन डिपेंड्स ओन खॉच्चन टू ठीक है अवरिज इन्वेटरी बच्चो वाली चीज है है अव्ड़ आवरिज इन्वेटरी इस इन्वेटरी जान प्लस दॉच्चिं इन्वेटरी दिवाद बाइ बाइ तू प्लस क्लोजिंग डेटर प्लस क्लोजिंग डेटर डिवाड़ वाइट टू यह रेश्यो इंडिकेर्ट करता है कि मैंने कितनी बार इधर देख लीजे मैंने कितनी बार डेटर से पैसा तो जितनी जादा बार डेटर से पैसा कलेक्ट करूंगा उतना ही तो मेरे लिए क्या रहेगा बेटर रहेगा बोलो हाए ना हाव मैनी टाइमस फंड्स आर कलेक्टिड फॉर्म मन्त कितने होते हैं 12 और डेस कितने होते हैं 365 तो एक बात बताओ उपर वाला fix है और नीचे वाला यह जतना जादा होगा उतना ही बड़ी है ना DTR बोलो हाँ है ना क्योंकि DTR क्या indicate कर रहा है कितनी बार collection करी तो जतनी जादा बार collection करूं हो उतना ही बड़ी है बोलो हाँ है ना तो यह ratio average collection period जितना कम रहेगा उतना बैट रहा है समझ में आई बात अरे बोलो क्योंकि average collection period indicate करता कितने दिनों में collection करी तो बताओ कोई ओगना मैं कभी यह थोड़ी चाहूंगा आपसे क्या महीने केर्ड में पैसा दो मैं तो चाहूंगा पहले दिन ही पैसा दे दो बोलो हाँ है ना क्योंकि एक opportunity cost रहती है पैसे से पैसा कमाया जासे क्रेटर्स turnover ratio को हम क्या बोलता है ट्रेड पेबल turnover ratio बोलो हाँ है ना और वाट इस ट्रेड पेबल ट्रेड पेबल बनते किससे हैं credit purchase से हाँ है ना तो credit net credit purchase अब बताओ credit credit को आप ज्यादा बार पैसे देना चाहोगे यह कम बार पैसे देना कम बार कोई नहीं चाहता करेडर्स को पैसे देना बोलो हाँ है ना कोई वक्ति अपना फायदा चाहता है तो मैं नहीं चाहूंगा मेरे पास कोई पैसा मांगना है तो यहां पर how many times we had made payment to creditors यह indicate करता है इसलिए बच्चों जहान लगना CTR creditors turnover ratio जितना lower होगा जितना क्या होगा lower उतना ही क्या होगा better Lower is the battery. Lower better होने का मतलब, भई मेरा greatest turnover ratio indicate करा है, मैंने 10 बार payment करी. तो मैं तो चाहूंगा एक ही बार payment होई बस. एक बार payment होने का मैं साल में बस एक ही बार payment करी. तो कितना बढ़िया हो जाएगा, बात आही समझ यह नहीं. अब इसी से connected कौन सा ratio निकलेगा बच्चो बता हो, इसी से connected ratio आएगा, average payment भी नहीं. जो है average payment period, जतना जादा होगा, उतना ही बढ़ी है. taşाहूंगा मैं साल में एक यह बार payment करूः. समझने है नहीं है? मैं यह थोड़ी चाहूंगा, दस-दस दिन में payment करता रहूं. मैं तो चाहूंगा, जतना जादा होगा, उतना ही बढ़िया है. जितना ज्यादा टाइम मिल जाए पेइमेंट के रहे उससे बढ़िया कुछ है यह नहीं और लास्ट रेश्यो कौन सा है हमारे पास वर्किंग कैपिडल टर्ण हमारे यह रेश्यो इंडिकेट करता है कि हमने अपनी वर्किंग कैपिडल को कितना efficiently utilize किया है for the purpose of generation of sales तो यह कैसे निकलेगा net sales divided by net working capital और यह कैसे निकलेगा net sales सभी वच्चों को पता है revenue from operation cash sale, jamma credit sale